नवस्कार दोस्तों, असेस्मेंट ये 21-22 के लिए टैक्स ओडिट एरर फ्री फाइल हो सके इसके लिए इंकम टैक्स पोर्टल के द्वारा एडवाजरी जारी की गई है टैक्स पेर को इंशर करना है कि लेटेस्ट वर्जन यूटिलिटी का यूज करें ताकि जेस्ट फाइल को जनरेट कर सके इंकम टैक्स पोर्टल पे इसके अलावा उसे डेटा को रिएंटर करना होगा जो के क्लोज 11, 18, 20, 21, 26, 34 में दिया गया है टैक्स ओडिट उटिलिटी में और उसके बाद उसे जेसन फाइल को जनरेट करना है ताकि पोर्टल पे इसे अपलोड कर पाए इसके अलावा ये भी इंशर किया जाना चाहिए कि यूटिलिटी में नीचे दीगी डिटेल कोरेक्टली एंटर की गई हो यानि कि टैक्स पेर का पैन नंबर, असेस्मेंट इयर्स, ये मेंबर्शिप नंबर और फोर्म फाइलिंग टाइप इसके अलावा टैक्स ओडिट को क्योंकि डिजिटल सिंगने से साथ फाइल किया जाता है इसलिए आपके इंशर करना है कि आपके कम्प्यूटर पे लेस्टेट M-Signer M-Bridge अप्लिकेशन इंस्टोल्ड हो और जो DSC signature है उसका token जो है वो logged in होना चाहिए यूजर के द्वारा इसके अलावा CA login और taxpayer में profile और contact detail अपडेट की हो इसके अलावा local host ये मुद्रा blacklist ना किया हो system admin के द्वारा और ये मुद्रा token के driver जो है वो updated हो दोस्तों आप इन सभी बातों का ध्यान रखे टेक्स audit करते हुए assessment year 21-22 का अमीद करते हैं आपके लिए हैं news useful रही होगी कि पहला आई कि जो share कीजिए ताकि सभी लोगों तक के जानकार पहुँच पाए और वो income tax की compliance कर पाएं regular GST और tax update के लिए इस channel को subscribe करें फ्रेंज आप TDS, income tax, GST और accounting software audit rail के साथ compliance असानी से कर सकते हैं इन software के demo देखने के लिए आप हमें mobile number के साथ email कर दीजिए taxil.gmail.com पर आप हमें telegram app csf basing taxil पर join कर सकते हैं थाके आप GST और income tax के regular update अपने mobile पर ही प्राप्त कर सकें प्राप्त कर सकते हैं